एबीसीडी कुछ भी नहीं पता था।
जी, जी।
हमने एक गाय, फिर उसके बाद दूसरी, फिर तीसरी, ऐसे करके जो समझेगा वो खिला पाएगा अच्छा फ़ीड।
जी, जी।
समझना पड़ेगा पहले आपको कि रिपीट ब्रीडिंग की एक बड़ी समस्या है, वो आपने फ़ीड से और अपने मैनेजमेंट से।
जी।
फाइव का मतलब जो एनिमल तीस से पैंतीस लीटर एनालिसिस करें कौन से फ़ीड देना चाहिए।
जी। जी। जी, जी।
जो दुर्बल जानवर है आपका, उसको एक रूटीन में आप खिला दीजिए।
जी, जी।
मैं गारंटी ले रहा हूँ कि वो जानवर आप बिनौला खल है, सरसों का खल इसके अंदर है, सर ये इस तरह से 35 फीट चौड़ा है ये।
जी। जी।
हमारे पास पहले शेड ऐसा नहीं था, इस शेड को हमने ये क्या हम खुद आके खड़े हो रहे हैं तो इतना तप रहा है, तो जून हो कुछ भी हो यहाँ गर्मी नहीं रहती है।
जी। जी।
चारों तरफ से आप देख रहे हैं सब ओपन है ये।
जी, जी।
बीच में जानकारी का भी अभाव था और ज़्यादा इन्वेस्ट करने का मन भी उस टाइम नहीं था। अमूमन करीब सत्तर पचहत्तर हज़ार रुपये लग गए होंगे। बड़े फॉर्म में जो सेट के डिजाइन होते हैं खेतों में बनते हैं, वैसा हमने ट्रायल बेस पे दस बोरी फीड मंगाया और अपने जानवरों में ट्राई किया है।
जी।
और किसी को भी हमारे एरिया में चाहिए, bahraich जिले में किसी को चाहिए, ट्रांसपोर्टेशन करवा देंगे।
जी। नमस्कार सर, पुनः आपका हमारे चैनल पर स्वागत है और आप अपना एक बार परिचय दीजिए।
नमस्कार अरविंद जी, मेरा Name-Yogesh Agrawal है और उत्तर प्रदेश में bahraich ज़िले के पास एक छोटा सा कस्बा है Risia bazar, हमारा फार्म वहीं पे है, मैं वहीं रहता हूँ।
जी। जी। तो bahraich से कितना किलोमीटर होगा सर आपका?
bahraich से सर बारह किलोमीटर जी,
12 किलोमीटर। अ, रोड पर ही आपका फार्म है?
मेन रोड पे आप देख रहे हैं, मेन रोड है, मार्केट के अंदर ही है।
जी। और आपके एरिया में सर अगर कोई शीतल फीड लेना चाहते हैं तो?
कि शीतल फीड जैसे हमने पहले ट्राई किया दूसरी जगह से मंगवा करके कि देखते हैं मौके पे क्या है, क्योंकि हम चूंकि एक डेयरी फार्मर हैं, एक तरह से डेयरी चला रहे हैं, तो हम कुछ भी एक मार्केटिंग बेस पे नहीं कर सकते हैं।
जी। जी। जी।
तो हमने एक ट्रायल बेस पे दस बोरी फीड मंगाया और अपने जानवरों में ट्राई किया, तो सर हमको लगा कि हाँ ये बेनिफिशियल है और इसको भिगो कर चेक किया गया, इसमें क्या चीज़ में बिनौला है आपका और सारी अच्छी चीज़ें इसमें पड़ी हुई हैं, जो कि आप दूसरे मार्केट के फीड से इसको कंपेयर नहीं कर सकते हैं।
जी। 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 जी।
इनका रेट जरूर टाइट होता है दूसरे ब्रांडों से, लेकिन इनकी क्वालिटी भी अच्छी है।
जी, जी।
और अभी चूंकि हमको खिलाना था, हमारे आसपास अवेलेबिलिटी थी नहीं, तो हमने डायरेक्ट पंजाब का ये फीड है, पंजाब से जुड़ गए हैं और डायरेक्ट वहाँ से माल आ रहा है।
जी, जी।
और किसी को भी हमारे एरिया में चाहिए, bahraich जिले में किसी को चाहिए, ट्रांसपोर्टेशन करवा देंगे।
जी।
ये सारा माल आपके सामने लगा हुआ है, थोड़ा यहाँ रखते हैं करीब पचास बोरी, बाकी पीछे मेरा गोडाउन है।
तो मार्केट में तो बहुत बहुत सारे सर फीड उपलब्ध है, लेकिन
बहुत सारे फीड यही बोल रहा हूँ, जो समझेगा वो खिला पाएगा अच्छा फीड।
जी, जी।
समझना पड़ेगा पहले आपको कि फीड खिलाने के डीमेरिट्स क्या होते हैं और हम अच्छा फीड खिलाएंगे तो क्या फ़ायदा हमको होगा।
जी, जी।
अच्छा आप फीड खिलाएंगे आप मेडिसिन लेस हो जाएंगे, आपको मेडिसिन करानी नहीं पड़ेगी, अपने डॉक्टर को बुलाना नहीं पड़ेगा फालतू।
जी, जी।
उसके अलावा जो रिपीट ब्रीडिंग की एक बड़ी समस्या है, वो आप अपने फीड से और अपने मैनेजमेंट से ही सही कर सकते हैं, बाकी कुछ नहीं है।
जी। तो इसमें बच्चों के लिए भी अलग आता है कि
इसमें सारी चीज़ें आती हैं, लेकिन जैसे अभी हमारे पास जो दुधारू जानवर हैं उनके लिए मिल जाएगा, प्रेग्नेंट के लिए मिल जाएगा।
जी, जी।
बाकी इसमें जो काफ स्टार्टर आता है, जैसे हमारा एरिया इतना अधिक अभी जो है डेवलप नहीं हुआ है, लोग यहाँ काफ स्टार्टर को महत्व नहीं देते हैं, क्योंकि काफ स्टार्टर इनका काफ़ी महंगा, करीब पैंतालीस रुपये किलो होता है।
जी। जी, जी।
काफ स्टार्टर में हमने डील नहीं करी है, किसी की रिक्वायरमेंट होगी तो हमारी हर महीने गाड़ी आ रही है, हम मंगवा देंगे।
जी, जी।
लेकिन अभी हमारे पास सारा आपको फीड मिलेगा दुधारू जानवरों वाला और प्रेग्नेंट जानवर के लिए।
जी। हम देख रहे हैं सर बोर्डे पर जो है सी ट्वेंटी किसी पर थर्टी फाइव लिखा है, किसी पर ट्वेंटी फाइव लिखा है, इसका थोड़ा मतलब हमारे
हाँ सर, इनकी सर विधिवत रेंज है एक्चुअली में, पूरा ये डेयरी फार्मिंग पे ही काम करते हैं।
जी। जी।
सी पैंतीस का मतलब हुआ कैटल थर्टी फाइव, थर्टी फाइव का मतलब जो एनिमल 30 से 35 लीटर मिल्किंग में हो उसके लिए उस मानक का ये बनाया गया है।
जी। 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 जी।
जिसपे 25 लिखा हो सर, ये देखिए सी पच्चीस, कैटल 25, जो एनिमल 20 से 25 लीटर में हो उसके लिए ये बनाया गया है।
जी। जी।
इसी प्रकार से इनकी सर देखिए ये पंजीरी रखी हुई है शीतल की, हर्बल पंजीरी है सर।
जी।
ये मैस प्रोडक्ट होता है, जैसे हम लोग अपने जानवर को चोकर और चूनी खिलाते हैं।
जी जी।
अभी आप मार्केट में चोकर का रेट देखिए, करीब छब्बीस रुपए किलो चोकर है। अब एक समझने वाली बात है कि चोकर को पहले विश्लेषण कीजिए, चोकर चोकर में है क्या।
जी जी। जी।
चोकर केवल पेट को साफ करता है, उससे आपका मिल्क प्रोडक्शन नहीं बढ़ेगा। और उसी रेट में आपको पंजीरी मिल रही है। पंजीरी को आप हाथ में लेंगे, आपको दिखाई देगा इसमें क्या क्या चीज़, इसमें मक्का आपको साफ दिखाई देगा, इसमें ब्रांड दिखाई देगा, इसमें चोकर दिखाई देगा, इसमें खल दिखाई देगी कई तरह की आपको।
जी। जी।
तो हमको लगता है कि लोग समझेंगे अगर पहले तो फीड लेंगे, तो फीड इनको मार्केट से ऐसा शीतल, हम नहीं कहते हैं कि शीतल लें, शीतल जैसा और भी पंजाब के अच्छे अच्छे फीड आते हैं, एनालिसिस करें कौन से फीड देना चाहिए, हाँ, तभी आप एक डेयरी फार्मिंग के नियम में आ पाएंगे।
जी। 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 जी जी। तो क्या रेंज पड़ता है सर इसका?
सर ये तेरह सौ तीस रुपए की बोरी है पचास किलो की शीतल की पंजीरी।
जी जी।
तो तेरह सौ तीस वाला आप ये मान लीजिए छब्बीस सौ साठ साठ रुपए हो गया कुंटल का, और छब्बीस सौ रुपए में चोकर इस समय है।
जी जी। जी।
चोकर में सिर्फ आपको चोकर मिल रहा है, इसमें क्या मिल रहा है ये समझना पड़ेगा पहले आपको, फीड की जानकारी आपको लेनी पड़ेगी।
जी।
किसी भी आदमी को अगर हमारे यहाँ फीड चाहिए, हमारे पास सारे पच्चीस हो गया, पंजीरी हो गया, जैसा कि सर ये एक हमारा डायमंड आता है।
बोलिए। जी।
अब ये डायमंड हमारा करीब पड़ जा रहा है सर पैंतीस रुपये किलो का है करीब है।
जी।
इसको आप तब खिला पाएंगे जब इसको समझेंगे है क्या, ये सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। इसके अलावा हम मौखिक तौर पे बताएं अगर, तो इसको आप अगर दो बोरी अपने जानवर को खिलाते हैं, जिस जो दुर्बल जानवर है आपका, उसको एक रूटीन में आप खिला दीजिए, मैं गारंटी ले रहा हूं कि वो जानवर आपका इंप्रूव हो जाएगा।
जी जी। जी। जी।
जो भी उसमें परेशानी होगी, वो प्रेग्नेंट नहीं हो रहा, वो प्रेग्नेंट होगा, क्योंकि इसको अगर खोल के देखा जाए इसके अंदर क्या चीज़ें हैं, तो बहुत अब आपको खुला माल दिखाते हैं हम।
जी।
लाओ जरा पंजीरी लाओ उधर।
जी।
अब आप पैलेट देखेंगे या कोई कस्टमर देखेगा पैलेट क्या है, तो मार्केट में जो पैलेट हजार रुपए बोरी के बिक रहे हैं, इससे उससे आपको फर्क पहली बात तो देखने में लग रहा है, दूसरा इसको आप भिगो दीजिए और मार्केट वाला फीड भिगो दीजिए, मार्केट वाले में केवल आपको मक्का और मक्के की पत्तियां यही सब पेरा हुआ दिखाई देगा।
जी जी। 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 जी जी।
इसमें आपको समझना पड़ेगा कि ये लोग मिलाते क्या हैं। इस ये देखिए सर, ये हमारी पंजीरी है।
और पंजीरी को थोड़ा दिखा दीजिए सर।
अब पंजीरी में आप देखिए देख सकते हैं ये खल वगैरह सारी चीज़ें इंक्लूड हैं।
जी। जी।
तो हम बिनौला खल है, सरसों का खल इसके अंदर है।
बिनौला खल है।
इसके अंदर देखिए सर ध्यान से, शायद आपका कैमरा कैप्चर नहीं कर पाओगे, मक्का भी है सर इसमें दिख रहा है।
जी जी।
तो कहने का मतलब है कि जब हमारा छब्बीस सौ साठ रुपये किलो पंजीरी मिल रहा है और छब्बीस सौ रुपये कुंटल आपका ये चूनी और चोकर है, तो हमको समझना पड़ेगा कि हमको क्या खिलाना चाहिए।
जी। जी। जी।
को भी फीड bahraich जिले में चाहिए, कनेक्टिविटी हमारे पास है, हम पहुंचवा देंगे। एक आध बोरी कोई लेता है तो हम बस के माध्यम से भेजेंगे, कोई अगर पाँच कुंटल का ऑर्डर देता है तो हमारी व्हीकल है वो पहुंचा देती है।
सर हम आपसे जानेंगे सीड के बारे में, क्योंकि हम देख रहे हैं कि आप काफ़ी जो है कम खर्च में और काफ़ी सुंदर जो है सीड बनाए हुए हैं।
जी शेड भी आप लोगों की देन है, जैसे आप लोगों के वीडियोस वगैरह मैं काफ़ी लाइक करता हूँ, और ख़ास तौर से मेरा मैंने बताया ना कृषि हो गया और ये गौ पालन हो गया, इनसे बड़ा अटैचमेंट है।
जी जी। जी जी।
तो मैं काफ़ी सारा एक्सप्लोर किया करता हूँ कहाँ क्या बन रहा है, क्या होना चाहिए।
जी। जी।
तो मैंने देखा कि आप लोग कहीं कहीं कवर कर रहे हैं, कैसा शेड बना हुआ है, क्या हाइट हाइट होती है।
जी।
फिर मैंने अपने यहाँ के एक मिस्त्री को बुला करके और अपने हिसाब से बता बता के इसको कस्टमाइज करके बनवाया है और शेड आपके सामने है सर।
जी। जी। तो शेड की लंबाई चौड़ाई क्या होगा सर?
सर ये इस तरह से 35 फीट चौड़ा है ये और 20 फीट गहरा है।
जी जी। पैंतीस फीट लंबा है।
ये 35 ये है, इसको आप लंबाई यहाँ लंबाई कह सकते हैं और 20 ये है चौड़ाई।
जी। जी जी। और बीच से हाइट कितना होगा सर?
सर ये बीच का टॉप है हमारा करीब 19 फीट का सर।
उन्नीस फीट का ये है।
जी जी।
और साइड से?
साइड से होगा करीब सर 14।
चौदह फीट।
हाँ
और बीच से हम देख रहे हैं सर, जैसे बड़े बड़ा फार्म पर जो शेड होता है, जो बीच से हवा पास करने के लिए बनाया जाता है।
जी। हाँ बिल्कुल सही कहा आपने, ये बहुत ही पॉइंट वाली बात है।
जी।
ये ऐसा करने से, जैसे हमारे पास पहले शेड ऐसा नहीं था, इस शेड को हमने एक साल पहले बनाया है।
जी। जी।
पहले हमारे पास शेड नीचा था और एक नॉर्मल टीन जो छाई जाती है वैसा था।
जी।
दिक्कत ये आ रही थी मई जून के महीनों में जानवरों को क्या हम खुद आके खड़े हो रहे हैं तो इतना तप रहा है, तो हमको लगा कि हमने शौक में किया है और मैनेजमेंट के दम पे किया है, मैनेजमेंट हमको सही करना चाहिए। ये काफ़ी नीचा था, करीब इसकी हाइट थी दस ही फीट, काफ़ी तपता था।
जी जी। जी।
तो फिर इसको हमने ओपन बनाया है। अभी मई हो जून हो कुछ भी हो, यहाँ गर्मी नहीं रहती है।
जी। और ये हम देख रहे हैं फोगर भी लगाए हुए हैं सर।
हाँ फॉगर भी लगा हुआ है, इस सोने पे सुहागा हो गया।
जी।
ये फॉगर अगर पहले हमने शेड ऐसा बनाया होता तो ये हमको नीड नहीं थी।
जी।
हमारे पास शेड पहले बंद वाला था, इसलिए हमने फॉगर लगाया था।
जी।
फिर हमने कहा नहीं ठीक है, थोड़ा इसको और अच्छा करते हैं। हमने चारों तरफ से आप देख रहे हैं सब ओपन है, ये बीच में भी ओपन है, वेंटिलेशन फुल है इसमें।
जी जी।
उसके बाद फॉगर भी लगा हुआ है, तो बढ़िया गाय हमारी मस्ती में रहती है, खाती पीती एंजॉय।
जी। लंबाई किस दिशा में है सर आपका?
ये लंबाई सर आप कह सकते हैं ये अपना उत्तर और दक्षिण, उत्तर दक्षिण
जी। उत्तर दक्षिण का लंबा है और पूरा पश्चिम का चौड़ा है।
चौड़ा है जी।
और हम देख रहे हैं सर नाद नहीं बनाए हुए।
जैसे उधर की जो आप नाद देख रहे हैं उसको बाद में बनवाया था।
जी जी।
उसके पहले जब शुरुआत किया हमने, एक के बाद दो, दो के बाद तीन जानवर लेके आए, तो हमने यही नाद बनवाए थे।
जी। जी।
जानकारी का भी अभाव था और ज़्यादा इन्वेस्ट करने का मन भी उस टाइम नहीं था।
जी जी।
फिर धीमे धीमे करके ये हुआ कि बढ़ गए एनिमल, तो अभी हम प्लान आगे कर रखे हैं कि हमको पूरी नाद इस साइड में बनवाने हैं। लेकिन चूंकि अभी हमारे पास अच्छे खासे ये पोर्टेबल नादे हैं तो इसको यूज़ कर रहे हैं।
जी। जी जी जी।
थोड़ा सा हम अभी ब्रीड वगैरह अपनी और तैयार करेंगे, साल छः महीने में ये पूरा तैयार कराने की हमारी उम्मीद है।
जी। जी। तो इसको बनवाने में कितना खर्च पड़ गया सर लगभग?
सर ये शेड में हमको लग रहा है जैसे हमने विद मटेरियल काम कराया नहीं था, कारीगर अपना बुलाया, मटेरियल अपना बुलाया, तो एक अमूमन करीब सत्तर पचहत्तर हज़ार रुपये लग गए होंगे।
मतलब केवल शेड का या मजदूरी भी?
शेड और मजदूरी, मजदूरी ज़्यादा नहीं था, मजदूरी उसने कोई यही लिया था दस रुपये स्क्वायर फीट का।
जी। जी।
हाँ जी,
यानी कि सत्तर हज़ार के आसपास जो है सारा।
सत्तर से पचहत्तर हज़ार रुपये में हो गया था हमारा
कितना साल पहले बनवाए थे?
एक साल पहले।
एक साल पहले।
हाँ।
तो ये आइडिया आपको कैसे आया?
सर आइडिया हमने बताया ना कि आप लोग यूट्यूब चैनल देखते हैं, उस पर अच्छा लगा कि हाँ ये शेड ऐसे बनते हैं, बड़े बड़े फॉर्म में देखा, ये बड़े फॉर्म को ही हमने एकदम छोटा जो है डिजाइन किया है।
अच्छा जी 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 जी। जी। जी जी।
बड़े फॉर्म में जो शेड के डिजाइन होते हैं, खेतों में बनते हैं, वैसा हमने छोटा बनाया है।
जी काफ़ी जो है अच्छा लग रहा है सर देखने में भी।
जी धन्यवाद।
तो जो कारीगर सर बना बुलाए थे, ये लोकल बुलाए थे या बाहर से?
हाँ। लोकल लोकल bahraich का ही था।
bahraich के ही थे।
हाँ।
तो आप जैसे जैसे बना बताते गए वैसे वैसे वो बनाते गए।
बिल्कुल बिल्कुल, वो भी कारीगर अच्छा है और थोड़ा सा हमने उसको फोटो वगैरह आप लोगों की वीडियोस वगैरह दिखाई और थोड़ा अपना भी दिमाग लगाया, बस बन गया, बहुत मुश्किल नहीं था।
जी। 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 तो डेयरी फार्म स्टार्टिंग किए थे तो मतलब सिंपल ही तरीके से किए थे।
एकदम सिंपल। ये जो आप देख रहे हैं यहाँ थोड़ी सी बागवानी वगैरह कुछ भी नहीं था, ये बंजर पड़ा हुआ था एक इलाका हमारे पास, तो ये था कि चलो घर की ज़मीन है बंजर पड़ी हुई है तो इसको थोड़ा सजाते संवारते हैं और भूमि को सजाना संवारना हमको लग रहा है अच्छा होता है।
जी जी। जी। जी।
तो एक गाय लेकर के आए, उसके बाद बस क्रेज़ बढ़ता चला गया, मन करता चला गया, बस बढ़ा दिया इसी तरह से।
जी। जी। तो तीन साल हो गया सर, कभी आपको ऐसा नहीं लगता है कि आप इस लाइन में आकर के बहुत बड़ी गलती कर चुके हैं?
नहीं, ऐसा तब लगता है जब हमारा ऐसा कुछ पहले से मोटो होता कि नहीं हम इसमें जा रहे हैं अर्निंग के लिए, ऐसा कुछ भी मोटो नहीं था, हमको तो शौक था एनिमल से।
जी जी। जी।
आज हमारे इतने एनिमल है, हमारे पास जगह खत्म हो चुकी है, वरना एनिमल में और बढ़ाते। हम तो कहीं भी मंडी जाते हैं या कहीं जाते हैं, जानवर हमको अच्छा लगता है, कोशिश करते हैं कि अगर बजट हमारा अलाउ कर रहा है तो खरीद लेते हैं इसको हम।
जी जी। जी। तो आज के अगर युवा डेयरी फार्म में आना चाहते हैं सर, तो उन युवाओं के लिए क्या संदेश देना चाहें?
हमारा संदेश यही है कि आप डेयरी का तभी सोचिए जब आपका एक्सट्रीम लव हो एनिमल्स के साथ।
जी। जी।
आप प्रॉफिट का सोच के मत आइए।
जी।
अगर आपको शौक दो चीज़ का, एक चीज़ तो थोड़ा घर पे अपना अपने हाथ से निकाला हुआ दूध खाने का, ठीक है, और दूसरी चीज़ है कि जानवरों के प्रति प्रेम होना चाहिए कि नहीं हम जानवरों के पास सटते हैं, छूते हैं, गोबर से हमको महक नहीं आनी चाहिए, गोबर हमको अच्छा लगना चाहिए, तब पालिए, सबसे पहली चीज़।
जी। जी, बिल्कुल बिल्कुल। जी।
दूसरी चीज़ ये है कि अगर आप ऑलरेडी दूसरा काम कर रहे हैं तो उसको डिस्टर्ब करके इसको मत कीजिए, क्योंकि इसमें साल से दो साल तक आप प्रॉफिट में नहीं आएंगे।
जी।
जब तक आप ब्रीड तैयार नहीं करेंगे प्रॉफिट में नहीं आएंगे। प्रॉफिट का सोच के उसको स्टार्टिंग में मत डालिए बस।
स्टार्टिंग कितनी गायों से करें?
सर हाँ, ये बहुत अच्छी चीज़ आपने कही। जैसे हमको लग रहा है कि अगर हम स्टार्टिंग में दस गाय ले आए होते, अगर हम पैसा लगा के दस गाय ले आए होते तो आज हम बहुत बुरे तरह लॉस में होते, क्योंकि हमको ए बी सी डी कुछ भी नहीं पता था।
जी। जी। जी जी।
हमने एक गाय, फिर उसके बाद दूसरी, फिर तीसरी, ऐसे करके सीखा, ब्रीड समझी, क्या फीड होती है, क्या ब्रीड होती है, कैसे काम करना चाहिए, और अभी भी सीख रहा हूँ।
जी। जी।
तो यही कहने का मतलब है कि स्टार्टिंग में आपको करना है, आप लोग तो कहते हैं कि आप दस जानवरों से कीजिए, दस जानवरों से आप एकदम प्रोफेशनल तौर पे डेयरी फार्म करने जा रहे हो तो वो अलग बात होती है, लेकिन आपको शुरुआत करना है, हमको लग रहा है कि आप दो एनिमल लेके आइए, एक देसी ब्रीड ले आइए, कोई देसी में हम ये नहीं कहेंगे जो बहला जानवर घूमते हैं वैसा लेके आइए, कोई अपनी अच्छी नस्ल ले आइए, साहिवाल ले आइए, गिर ले आइए, और उसके बाद एक आप कोई एचएफ में रख लीजिए।
जी। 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 जी जी। जी।
दोनों में सीखिए क्या आपको कमियां आ रही हैं। कोई ज़रूरी नहीं कि हमारा मैनेजमेंट जैसा है इससे अच्छा किसी का नहीं हो सकता, या इससे हल्का नहीं हो सकता है। तो आप देखिए आपके मैनेजमेंट में क्या चीज़ें ढल सकती हैं, फिर उस पर आप आगे बढ़ाइए।
जी जी।
अगर आपको नुकसान भी लग रहा है, आपको लग रहा है हम नहीं चला पा रहे हैं, आप लाख पचास हज़ार रुपये नुकसान में जाएंगे, कोई बात नहीं, आप अपना काम तो कर ही रहे हैं, और दूसरे काम को डिस्टर्ब मत कीजिए अपने।
जी। जी। जी।
तो आप अपना एक बार मोबाइल नंबर सर बोल दीजिए।
हमारा मोबाइल नंबर है nine seven nine three double zero double eight six five, nine seven nine three double zero double eight six five.
जी। एक बार
Yogesh Agarwal हमारा नाम है। किसी को भी फीड bahraich जिले में चाहिए, कनेक्टिविटी हमारे पास है, हम पहुंचवा देंगे। एक आध बोरी कोई लेता है तो हम बस के माध्यम से भेजेंगे, कोई अगर पाँच कुंटल का ऑर्डर देता है तो हमारी व्हीकल है वो पहुंचा देती है।
तो चलिए इतनी महत्वपूर्ण जानकारी हमारे दर्शकों के साथ साझा किए सर, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद अरविंद जी।